Dear students, आज हम आपकी क्लास परस का चेप्रा नुम्बर नाइन जो है Good Manals and Habits पढ़ने जारे हैं Good Manals and Habits क्या होता है? अच्छे आदाब और अच्छी हार्थे आज हम अच्छे आदाब के बारे में पढ़े हैं अब Good Manals क्या होते हैं? The way we behave and speak with other people are called manners तकि वो तरीका जिससे हम दूसरे लोगों के साथ बात करते हैं उसे बताब करते हैं उसे manners कहते हैं अब अच्छे Good Manals, अच्छे आदाब क्या होते हैं? सबसे पहले हैं Always wish to your elders and teachers हमेशा आपको क्या करना चाहिए? अपने बढ़ू और अपने टीचर को wish करना चाहिए? मतलब सुबह हो तो Good Morning, दोपेर हो तो गुदा क्रमू, शाम तो गुदे भी हमेशा अपने बढ़ू और टीचर को क्या करना चाहिए? wish करना चाहिए? सलाम जरनी चाहिए उसके बाद है Always say thank you when you get something जब भी कोई आपको कुछ दे तो हमेशा thank you, मतलब शुकुरिया करना चाहिए उसके बाद है Always say sorry when you are someone in some way अगर आपके वजह से किसी को बुरा लग जाए या किसी का कोई हुकसान हो जाए या किसी को कोई problem हो जाए तो हमेशा उसे sorry करो और उसे वाफी मानो करो Last is always say you are welcome and someone says thank you to you तक कभी भी अगर आप किसी का कोई काम आपको किसी की कोई हल्प कर दो कोई आपको thank you करें शुक्रिया करें तो हमेशा you are welcome मतलब को शामदी कहना चाहिए हमें अगर बहुत लगा की जंदगी में यह सारे अच्छे आदाब जो में वह अपनानी चाहिए तो फिर हम एक अच्छे इंसान बन पाएंगे आज से लिए उर्पहाली और अपने आगे वह हैब्स अच्छी आयंते मोनाँ अगने लेक्ट्र में पड़ें दो